नमस्ते बच्चों, कक्षा आठ विषय विज्ञान और अपना लेसन है अठारहवा, वायु तथा जल प्रदूषण। Pollution of air and water मतलब अपने दिनों दिन जनसंख्या में बढ़ोतरी हो रही है, कारखानों में बढ़ोतरी हो रही है तो उसी से उसी से वायु तथा जल का जो प्रदूषण है वो क्या है, बढ़ रहा है। तो अपने को वायु व जल दोनों का ही जीवित रहने के लिए बहुत महत्व है। अपने खाने के बिना तो रह सकते हैं, लेकिन लेकिन वायु तथा जल के बिना अपने नहीं रह सकते। वायु से अपने क्या ग्रहण करते हैं? ऑक्सीजन गैस कर, ऑक्सीजन गैस ग्रहण करते हैं। तो यदि वायु दूषित होगी तो ऑक्सीजन गैस भी क्या होगी? दूषित होगी और अपने को सांस लेने में क्या होगी? कठिनाई होगी। तो इस प्रकार इनका जो प्रदूषण है वो हमारे लिए क्या है? हानिकारक है। सबसे पहले देखते हैं कि इनका क्या महत्व है वायु व जल का। कि जीवन का अस्तित्व बनाए रखने के लिए हमें स्वच्छ जल और शुद्ध वायु का होना अति आवश्यक है। कि इन दोनों का होना बहुत ही आवश्यक है। वायु एवं जल जीवों की मूलभूत आवश्यकताओं में से एक है कि अपने इन दोनों के बिना नहीं रह सकते तो खाने के बिना अपने एक दिन फिर भी रह सकते हैं। अतः हमारे जीवन के लिए पृथ्वी पर वायु और जल की शुद्धता बना रहना अनिवार्य है। यह दोनों की जो शुद्धता है बनी रहना क्या है? अनिवार्य है कि जीवन का अस्तित्व के लिए अपने को स्वच्छ जल और शुद्ध वायु दोनों ही अपने को चाहिए, दोनों में से एक से अपना जीवन संभव नहीं है। तो दोनों की जो शुद्धता है वो ही बनी रहना अनिवार्य है। इन दोनों का महत्व हमारे जीवन में बहुत ही आवश्यक है। तो सबसे पहले प्रदूषण किसे कहते हैं? प्रकृति में वायु तथा जो जल हैं ये पर्याप्त मात्रा में पाए जाते हैं, परंतु कई कारणों से वे क्या हो रहे हैं? दूषित हो रहे हैं। कि ये दोनों ही बहुत मात्रा में, प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं, लेकिन बहुत सारे कारण हैं, एक कारण नहीं है जिनसे ये प्रदूषित हो रहे हैं। जैसे प्राकृतिक वातावरण में होने वाले अवांछित व हानिकारक परिवर्तन को, जो तो अवांछित है चाहिए नहीं और हानिकारक हैं, जो वैसे परिवर्तनों को क्या कहते हैं? प्रदूषण कहते हैं। यह परिवर्तन पर्यावरण के लिए भौतिक, रासायनिक या जैविक घटकों के कारण हो सकते हैं। पर्यावरण के जो भौतिक हैं, रासायनिक हैं, जैविक घटकों के कारण ये परिवर्तन क्या हो सकते हैं। और प्रदूषण किसे कहते हैं? जो अवांछित और हानिकारक परिवर्तन होते हैं उन्हीं को क्या कहते हैं? प्रदूषण कहते हैं। अवांछित और हानिकारक परिवर्तनों को प्रदूषण कहते हैं।
जो प्रदूषण है, यह सिर्फ़ सजीवों को ही नहीं हानि पहुंचाता, यह निर्जीव चीज़ों को भी हानि पहुंचाता है। प्रदूषण प्रदूषण सजीवों को ही हानि नहीं पहुंचाता, निर्जीवों को भी यह हानि पहुंचाता है। निर्जीवों को हानि कैसे पहुंचाता है? आपने ताजमहल का उदाहरण तो सुना ही होगा। ताजमहल एक ऐतिहासिक धरोहर है और उसका जो संक्षारण हो रहा है, वो किसकी वजह से हो रहा है? प्रदूषण की वजह से हो रहा है। तो फिर वो क्या है? निर्जीव वस्तु हुई ना। तो ये सजीवों को ही नहीं, निर्जीवों को भी हानि पहुंचाता है। दोनों को ही हानि पहुंचाता है। और हमारे पूर्वजों के समय पृथ्वी पर स्वच्छ वायु और शुद्ध जल मौजूद था। मतलब पहले क्या होता था? स्वच्छ वायु होती थी, शुद्ध जल होता था तो बहुत कम बीमारियाँ होती थी और लोगों की जो उम्र है वो भी काफ़ी लंबी होती थी। लेकिन आजकल इनकी प्रदूषण की वजह से बीमारियाँ बहुत ज़्यादा हो रही है और जो उम्र का औसत है वो पचास पचपन तक ही रह चुका है। परंतु आज के समय में चाहे तो वो शहर हो, चाहे गाँव हो, हर जगह, एक जगह नहीं, हर जगह ही क्या है, प्रदूषण की समस्या है। पहले नहीं थी कहीं भी, लेकिन आजकल ना तो शहर इससे बचा हुआ है, ना ही गाँव इससे बचा हुआ है, हर जगह ही प्रदूषण की समस्या है। इस समस्या, प्रदूषण से सजीवों को तो हानि होती ही होती है, निर्जीवों को भी हानि हो रही है। और पहले जो थी मतलब प्रदूषण नहीं था तो कोई भी बीमारी नहीं थी, लेकिन आजकल शहर गाँव कोई भी इससे नहीं बचा हुआ है और बहुत सारी बीमारियाँ प्रदूषण से फैल रही है। देखो कि वायु में विभिन्न प्रकार की गैसें पाई जाती है और उनमें सबसे ज़्यादा जो गैस पाई जाती है वो है नाइट्रोजन। सबसे ज़्यादा जो प्रतिशत है वो किसका है? नाइट्रोजन का कितना है? सेवेंटी एट प्रतिशत। फिर उस दूसरे नंबर पर है ऑक्सीजन, उसका कितना प्रतिशत है? इक्कीस। और जो कार्बन डाइऑक्साइड है उसका प्रतिशत कितना है? पॉइंट ज़ीरो तीन। एवं अन्य गैसें, टोटल प्रतिशत कितना होता है? सौ होता है। तो इन तीनों को आप जोड़ोगे तो कितना हो गया? नाइन्टी नाइन पॉइंट ज़ीरो तीन, इतना हो गया ना? नाइन्टी नाइन पॉइंट ज़ीरो तीन हो गया इन तीनों को जोड़ा तो। तो सौ में से इसको घटाओगे तो दूसरी गैसों का प्रतिशत बचेगा आपके पास। सौ में से इसको घटाओगे नाइन्टी नाइन पॉइंट ज़ीरो तीन को तो दूसरी गैसों का क्या बचेगा? प्रतिशत बचेगा आपके पास, और वो कितना बचेगा? पॉइंट सतानवे, पॉइंट सतानवे बचेगा, जो कि बहुत ही कम है। तो सबसे ज़्यादा प्रतिशत किसका पाया जाता है? नाइट्रोजन का ही पाया जाता है, और वही वायु से क्रिया करके अपने ऑक्साइड, नाइट्रेट वगैरह बनाती है, फिर पाया जाता है ऑक्सीजन का।
कार्बन डाइऑक्साइड तो बहुत ही अल्प मात्रा में पाई जाती है। तो हम अपनी श्वसन क्रिया में किसका यूज़ करते हैं? कौन सी गैस का यूज़ करते हैं? ऑक्सीजन गैस का यूज़ करते हैं। कुछ समय तक भोजन के बिना तो हम रह सकते हैं। भोजन तो अपने एक दिन ना खाएँ तो रह सकते हैं, लेकिन अपने वायु के बिना नहीं रह सकते। तो इसी प्रकार शुद्ध वायु जीवों के लिए क्या है? अनिवार्य है कि अपने उसके बिना तो रह ही नहीं सकते। परंतु आज के समय में बहुत सारे कारण हैं जिनके कारण वायु क्या हो रही है? अशुद्ध हो रही है। और वायुमंडल में जो बाहर से अवांछित पदार्थ आने से जो हानिकारक प्रभाव पड़ते हैं, उन्हें ही क्या कहते हैं? वायु प्रदूषण कहते हैं कि वायु में जो अवांछित पदार्थ मिल जाते हैं, उसके कारण वायु क्या हो जाती है? दूषित हो जाती है और इसे ही क्या कहते हैं? वायु प्रदूषण कहते हैं। कि अपने श्वसन क्रिया के दौरान ऑक्सीजन गैस ग्रहण करते हैं तो अपने श्वसन क्रिया तो अपने को उस चलती ही रहेगी तो वो ऑक्सीजन गैस कहाँ से आती है? वायु से आती है। तो अपने वायु के बिना तो बिल्कुल नहीं रह सकते, पानी के बिना या फिर भोजन के बिना कहें तो कुछ टाइम तक रह सकते हैं, लेकिन सांस लिए बिना तो अपने कुछ टाइम भी रह नहीं सकते। जो वायु से अपने ऑक्सीजन गैस ग्रहण करते हैं, वही वायु में बहुत सारे अवांछित पदार्थ मिले हुए हैं, जिनका हानिकारक प्रभाव पड़ता है। तो ये क्या है? वायु प्रदूषण है। अब देखो, वायु कैसे प्रदूषित होती है? वायु कैसे प्रदूषित होती है कि जो पदार्थ वायु को दूषित करते हैं, उन्हें क्या कहते हैं? वायु प्रदूषक कहते हैं। जो पदार्थ वायु को दूषित करते हैं, उन्हें क्या कहते हैं? वायु प्रदूषक कहते हैं। और वायु प्रदूषक का जो प्राकृतिक स्रोत है मतलब किसी के हाथ में नहीं है, प्रकृति के हाथ में है कि जो प्रकृति के द्वारा जो वायु दूषित होती है, वो स्रोत क्या है? ज्वालामुखी का फटना, कि ज्वालामुखी अचानक फट गई तो उससे बहुत सारी जो गैसें निकलेगी वो किसमें मिलेगी? वायु में मिलेगी, तो उससे भी वायु क्या होगी? दूषित होगी। वनों में लगने वाली आग, वनों में जो आग लग जाती है तो उससे भी बहुत सारा जो धुआँ है वो किसमें मिलता है? वायु में ही मिलता है, तो उससे भी वायु क्या हो जाती है? दूषित हो जाती है। और जो मानवीय स्रोत है कि वायु को प्रदूषित करने वाले दोनों स्रोत हैं, प्राकृतिक भी है, मानवीय भी है। जो प्राकृतिक है ये तो किसी के हाथ में नहीं है और ना ही यह रोज के घटित होने वाली घटनाएँ है, ये तो कभी कभार घटित होने वाली घटनाएँ हैं। लेकिन जो मानवीय स्रोत है, फैक्ट्रियाँ, उनसे निकलने वाला धुआँ, जो विद्युत संयंत्र है, स्वचालित वाहनों से निकलने वाला धुआँ, ईंधन का दहन करते हैं तो उससे भी धुआँ निकलता है। तो ये सारे जो है ये कौन करता है? मानव करता है। तो इससे भी क्या होती है? वायु दूषित होती है। ये चीज़ तो कभी कभार होने वाली है और ये क्या होती है? रोज डेली के जीवन में होने घटित होने वाली जो घटनाएँ हैं ये क्या है? रोज घटित होती है।
इसके बाद देखो कि वायु को प्रदूषित कौन कौन सी गैसें या कैसे करती है। तो सबसे पहले अपने देखते हैं धूम कोहरा, कि हम सर्दियों में, अक्सर सर्दियों में वायुमंडल में कोहरे जैसी मोटी परत देखते हैं। देखते हो ना सर्दियों में? यह क्या कहलाती है? धूम कोहरा है। धूम कोहरा जैसे नाम से स्पष्ट है, यह किससे बना है? धुएँ तथा कोहरे से ये बनता है धूम कोहरा। और धुएँ में नाइट्रोजन के ऑक्साइड उपस्थित हो सकते हैं, जो अन्य वायु प्रदूषकों व कोहरे के कोहरे के संयोग से धूम कोहरा बनाते हैं। और धूम कोहरे से श्वसन संबंधी रोग, दमा, खांसी, सांस लेने में कठिनाई उत्पन्न हो सकती है। तो मतलब वायु प्रदूषकों से जो रोग होते हैं, अपने सांस लेते हैं तो अपने ऑक्सीजन गैस ग्रहण करते हैं, तो इससे जो रोग होते हैं वो भी सांस के ही होते हैं। दवा, खांसी, सांस लेने में कठिनाई, तो ये रोग हैं, ये भी किसके हैं? सांस के हैं। तो इससे रोग किसके होते हैं? सांस के। वायु प्रदूषक कौन कौन से हैं और उनके हानिकारक प्रभाव अपने शुरू कर चुके हैं। उसी में दूसरा देखो क्या है, कार्बन मोनोऑक्साइड। तो कार्बन मोनोऑक्साइड क्या है? एक विषैली गैस है, एक जानलेवा गैस है यह। आपने बुक में या किसी से सुना होगा कि बंद कमरे में अंगीठी जलाकर सोने से आदमी की मृत्यु हो जाती है। किसके कारण होती है? कौन सी गैस के कारण होती है? कार्बन मोनोऑक्साइड के कारण ही होती है। यह इतनी विषैली गैस है, रक्त के साथ मिलकर यह एक हानिकारक पदार्थ बनाती है, तो इसके कारण आदमी की क्या हो जाती है? मृत्यु हो जाती है। और यदि कार्बन मोनोऑक्साइड श्वास के द्वारा शरीर में पहुँच जाए तो रक्त की ऑक्सीजन परिवहन क्षमता को क्या कर देती है? यह कम कर देती है। और ऑक्सीजन की कमी शरीर के लिए फिर क्या है? घातक है। इतनी हानिकारक है यह गैस कि यदि सांस के द्वारा ये खून में चली जाती है ना, तो ऑक्सीजन की परिवहन क्षमता को ये कम कर देती है। तो ऑक्सीजन की कमी शरीर के लिए क्या होती है? घातक होती है और इससे आदमी की मृत्यु तक हो जाती है। बंद कमरे में अंगीठी जलाकर सोने से आदमी की मृत्यु किस गैस के कारण होती है? कार्बन मोनोऑक्साइड गैस के कारण होती है और यह गैस इतनी घातक है। इसके बाद दूसरे नंबर पर आता है कार्बन डाइऑक्साइड कि वायुमंडल में इसकी जो निरंतर वृद्धि हो रही है, वायुमंडल में इसकी निरंतर वृद्धि हो रही है। इसके बहुत सारे कारण हो सकते हैं वृद्धि होने के, लेकिन एक कारण है वो है पेड़ पौधों की कटाई, वनों की कटाई, कि वनों की कटाई दिनों दिन कर रहे हैं तो अपनी जो ऑक्सीजन गैस छोड़ते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड गैस छोड़ते हैं, उसको कौन ग्रहण करता था? पेड़ पौधे ग्रहण करते थे। जब उन्हीं की कटाई दिनों दिन बढ़ रही है तो फिर इसका जो संतुलन है ना वो बिगड़ रहा है, तो वायुमंडल में इसकी मात्रा बढ़ रही है। वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड गैस की मात्रा दिनों दिन बढ़ रही है, जिसके कारण फिर ध्रुवों पर जो स्थित बर्फ है वो पिघलने लग जाती है।
समुद्र का जल स्तर बढ़ जाता है और जो तटीय क्षेत्र है वो डूब सकते हैं। तो इस प्रकार ग्लोबल जो वार्मिंग है वो इसके कारण ही हो रही है कि पृथ्वी पर कार्बन डाइऑक्साइड गैस की जो मात्रा है वो दिनों दिन बढ़ रही है। इसी के कारण ही ध्रुवों पर जो स्थित बर्फ़ है वो पिघल सकती है, जिससे समुद्र का जलस्तर फिर बढ़ रहा है और तटीय क्षेत्र डूब रहे हैं। तो यह भी एक बहुत बड़ा कारण है वायु प्रदूषण का। इसके बाद नेक्स्ट है sulphur dioxide. Sulphur dioxide gas को श्वास में ग्रहण करने से दमा या ब्रोंकाइटिस जैसी बीमारियाँ होती है। इससे भी बीमारियाँ होती है सांस की, यदि इसको अपने श्वास ऑक्सीजन गैस के साथ इसको ग्रहण कर लेते हैं। यह गैस फेफड़ों को स्थायी रूप से क्षतिग्रस्त कर देती है, फेफड़ों को नष्ट ही कर देती है, इतनी हानिकारक गैस है यह। सल्फ़र के ऑक्साइड वायुमंडल में उपस्थित जलवाष्प के साथ मिलकर सल्फ़र के अम्लों का निर्माण करते हैं। यह क्या करते हैं? सल्फ़र के अम्लों का निर्माण करते हैं और अम्ल वर्षा के साथ मिलकर अम्ल वर्षा का रूप भी सल्फ़र के ये ऑक्साइड ही लेते हैं। सल्फ़र के ऑक्साइड से बीमारियाँ भी होती है और अम्ल वर्षा भी होती है। तो सल्फ़र से दोनों होते अम्ल वर्षा जो होती है वो भी बिल्डिंगों के लिए, लोहे के लिए हानिकारक है। बिल्डिंगों का संक्षारण होता है, लोहे पर जंग लगती है तो अम्ल वर्षा के कारण लगती है, तो उसके लिए भी हानिकारक है। और यदि उसको अंदर ग्रहण कर लिया जाता है तो उससे फेफड़े क्षतिग्रस्त हो जाते हैं, दमा जैसी बीमारियाँ हो जाती है। तो ये भी किसके कारण है? सल्फ़र डाइऑक्साइड के कारण है। इसके बाद है नाइट्रोजन के ऑक्साइड। तो ये गैसें भी वर्षा जल के साथ मिलकर अम्ल का निर्माण करती है, जो अम्लीय वर्षा का कारण बनता है। सल्फ़र भी और नाइट्रोजन भी, ये दोनों क्या बनते हैं? अम्ल वर्षा का कारण बनते हैं। और नाइट्रोजन के जो ऑक्साइड हैं, आँखों में जलन, श्वसन संबंधी रोग, मतलब ये सारे वायु प्रदूषण के कारण है। तो इन सभी से श्वसन संबंधी रोग तो कॉमन ही है, क्योंकि ये सभी ही जो वायु प्रदूषण के कारण है, तो वायु से ही अपने ऑक्सीजन गैस ग्रहण करते हैं, तो फिर ये सभी श्वसन संबंधी रोगों के कारण तो है ही हैं। इसके अलावा नाइट्रोजन से क्या होती है? आँखों में जलन भी होती है और नाइट्रोजन के जो ऑक्साइड है यह अम्ल के साथ मिलकर अम्लीय वर्षा भी करते हैं या अम्लीय वर्षा का ये क्या बनते हैं? कारण बनते हैं। इसके बाद आता है धुआँ। धुआँ भी हमारे लिए हानिकारक है। धुएँ में ठोस व द्रव दोनों प्रकार के सूक्ष्म कण मौजूद होते हैं।
ये बात आप याद रखना कि धुएँ में ठोस व द्रव दोनों प्रकार के सूक्ष्म कण होते हैं और इसमें कई हानिकारक गैसें भी होती है। और सर्दियों के दिनों में धुआँ और कोहरा आपस में मिलकर धूम कोहरा का निर्माण होता है। जो धूम कोहरा होता है ना, उसमें धुआँ और कोहरा दोनों मिले होते हैं तो धूम कोहरा बनता है। और यह भी हमारे लिए क्या है, हानिकारक है। और इसमें कौन कौन से पदार्थ होते हैं? ठोस एवं द्रव दोनों प्रकार के पदार्थ होते हैं और इसमें कई हानिकारक गैसें भी रहती है। धुएँ में कई हानिकारक गैसें भी रहती है। धूम कोहरे के कारण दमा, खांसी, गले में गड़गड़ाहट जैसी समस्याएँ उत्पन्न होती है। ये हमारे स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। तो इसलिए ये सारी जो सांस संबंधी रोग हैं ये किसके कारण होते हैं? वायु प्रदूषण के कारण ही होते हैं। दृश्यता में कमी के कारण वाहन दुर्घटना की आशंका बढ़ जाती है कि धूम कोहरे में अपने कोई साधन चला रहे हैं तो अपने वो शीशे पर जम जाता है तो अपने को दिखाई नहीं देता, जिससे दुर्घटना बढ़ जाती है, दुर्घटना होने की संभावना बढ़ जाती है। इसके बाद आता है एरोसोल। एरोसोल भी वायु प्रदूषण का एक प्रमुख कारण है। तो वायु में जो निलंबित सूक्ष्म ठोस या तरल कण के जो बादल को क्या कहते हैं? एरोसोल कहते हैं। निलंबित सूक्ष्म ठोस या तरल, ठोस भी हो सकते हैं तरल भी हो सकते हैं, इन्हें क्या कहते हैं? एरोसोल कहते हैं, ठोस हो चाहे तरल हो। तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन भी एक ऐसा ही एरोसोल है। फ्रिज, एयर कंडीशनर इसके क्या है? उत्सर्जक हैं। क्लोरोफ्लोरोकार्बन एक क्या है? एरोसोल है। और इसको कौन छोड़ता है? फ्रिज और जो एयर कंडीशनर एसी है ये क्या है? इनको छोड़ते हैं, इसके उत्सर्जक हैं। और ये जो है एरो क्लोरोफ्लोरोकार्बन ये क्या करता है? ओजोन परत को क्षतिग्रसित करता है। ये इतना भयंकर वायु प्रदूषक है कि ओजोन परत को ही नष्ट कर देता है। और ओजोन परत को नष्ट होने के कारण जो सूर्य की पराबैंगनी किरणें हैं वो सीधी धरती पर आती है और जिसके कारण मनुष्यों में त्वचा कैंसर, मोतियाबिंद आदि रोग उत्पन्न होते हैं। और इससे पौधों में प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया भी क्या होती है? प्रभावित होती है। किसके कारण? एरोसोल के कारण। तो ये सारे क्या थे? वायु प्रदूषक थे। और इसके बाद लेड भी क्या है? वायु प्रदूषक है। और लेड कहाँ से आता है? पेट्रोल, डीजल जो बैटरियां हैं और बाल रंगने के जो उत्पादों में ये क्या है? पाया जाता है। और लेड से भी मनुष्यों में कैंसर या पाचन संबंधी रोग उत्पन्न होते हैं। एरोसोल और लेड से कैंसर संबंधी और बाकी सभी से श्वास संबंधी रोग उत्पन्न होते हैं। और अम्लीय वर्षा के लिए कौन कौन है? सल्फर के ऑक्साइड और नाइट्रोजन के ऑक्साइड है अम्लीय वर्षा के लिए जिम्मेदार होते हैं। और बाकी से लेड से और एरोसोल से कैंसर संबंधी रोग होते हैं और बाकी सभी से श्वास संबंधी रोग होते हैं और ये सभी क्या हैं, हानिकारक हैं, सारे घातक वायु प्रदूषक हैं। तो वायु के प्रदूषण के बारे में अपने इस चैप्टर में पढ़ा कि वायु के प्रदूषक कौन कौन से हैं। तो जो अगला है जल प्रदूषण के बारे में अपनी अगली वीडियो में पढ़ेंगे। धन्यवाद।